हेलो स्टुडेंट्स अब हम पढ़ेंगी क्लास से 6 एक्सर्साइज 3.5 एक्सर्साइज 3.4 तक हमारी कंप्लेट हो चुकी है फैक्टर एंड मल्टीपल्स की थी हमारे पास एक्सर्साइज 3.4 अब उसी से लेटिड हम पढ़ेंगी क्वेशन फॉस्ट में डिविजीबल का था हमारे पास दो exercise 3.5 question number first which of the following statements are true के इसमें से कौन से स्टेटमेंट हमारे पास true है if number is divisible by 3 हमारे पास कोई number है जो divisible by 3 है 3 से divide होता है it must be divisible by 9 तो यह जरूरी है कि हमारे पास वो 9 से भी divisible होगा बट ऐसी तो कोई condition नहीं होती जैसे हमार पास 6 है एक्जाम्बल के लिए लिते हैं, 6 है 6 हमार पास 3 से divide होता है बट क्या 6 हमार पास 9 से divide होता है यह तो divide नहीं होता बट divide होता है तो इसलिए हम इसको क्या बोल देंगे? false यह जरूर ही नहीं है कोई number 3 से divide होता है तो वो number 9 से भी divide हो next time if a number is divisible by 9 एक number मार पास ऐसा जो 9 से divide होता है it must be divisible by 3 वो 3 से भी divisible होगा हाँ ये हमार पास condition satisfy होती है 9 से divisible है जैसे हमने ले लिया 27 27 9 से divisible है 3 ते अब 27 को गरम 3 से divide करेंगे तो उससे भी हो जाएगा तो क्या बोल देंगे हमार पास condition क्या है true if a number is divisible by 18 कोई number हमार पास ऐसा जो 18 से divisible है it must be divisible by both 3 and 6 तो वो number 3 और 6 दोनों से divisible होगा ये condition भी satisfy करती है पिछले chapter में हमने पढ़ा था कि कोई 18 है 18 के अगर हम factor बनाते हैं तो क्या है 6 and 3 तो कोई number अगर इससे divide होता है तो उसके factor से भी divide होगा इसलिए हम क्या बोल देंगे इसको true next है if a number is divisible by 9 और 10 बहुत है अगर हमार पास कोई number है जो divisible है by 9 और 10 then it must be divisible by 90 तो क्या वो number हमार पास 90 से भी divisible होगा ये से it is possible ये अगर कोई number हमार पास 9 और 10 दोनों से divisible है तो वो number 90 से भी divisible होगा next फिफ्ट है वन मिनिट फॉल से भी टाइं फॉल से क्योंकि अगर कोई number 9 और 10 से divisible है तो वो number हमार पास 9 और 10 का common factor देखते हैं 9 और 10 में कोई भी common factor नहीं है it means 9 multiply 10 आएगा 90 ठीक है true आएगा फिर हमार पास क्या होगा true क्योंकि इन दोनों की multiply करते हैं 90 आता है इनमें first common factor क्या आता है 90 के इलावा हमार पास कोई भी common factor नहीं है तो हमार पास क्या होगा ये true next है if two numbers are co-prime कोई भी दो numbers हमार पास क्या होगे co-prime क्या होता है जिन में common factor 1 होता है at least one of them must be prime उन दोनों में से कम से कम एक prime हो ये तो कोई जरूर ही नहीं है कि कम से कम एक prime हो सकता है हो दोनों prime होगे तब ही तो हमारे पास क्या होगा दोनों co-prime आएगे इसलिए हम इसको क्या बोल देंगे false नेक्स्ट है, ओल नंबर्स है, विच आप डिविसिबल बाई 4, ऐसे नंबर्स जो डिविसिबल बाई 4 हैं, must अब बहुत बहुत बाई 8 है, यह भी कंडिशन जरूरी नहीं है, कि कोई नंबर अगर हमारा 4 से डिविसिबल है, तो गो 8 से भी डिविसिबल हो, जैसे 12 है, 12 को हम 4 से डिवाइड कर सकते हैं, बट क्या 12 को में 8 से डिवाइड कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, तो हम क्या बोल देंगे, false, next है, all numbers, which are divisible by 8, ऐसे numbers, जो 8 से divisible है, must also divisible by 4, हाँ, ये condition satisfy होगी, कि कोई number, अगर 8 से डिवाइड होता है, next है, if a number is exactly divides two numbers से separately, अगर हमारे पास कोई number exactly, completely divide करता है, कोई भी दो numbers को, अलग-अलग, separately क्या दिर रखा है, separately, exactly divides two numbers separately, it must exactly divides their sum, तो वो उन दोनों के sum को भी divide करेगा, कोई भी number लेके चलते हैं, जैसे हमारे पास क्या है, if a number is exactly divided by two numbers, कोई number है, हमारे पास है, जो कि नहीं भी, दो numbers को divide करता है, separately, अलग-अलग, जैसे हमने क्या ले लिया, 12 and 8, यह दो number ले लिया, और 4, दोनों को divide करता है, 4 3 जा और 4 2 जा, तो क्या दोनों के sum को भी divide करेगा, 4 प्लस 8 क्या आजेगा, 20, और 20 को भी 4 divide करता है, तो क्या बोल देंगा हम इसको true, next time, if a number is exactly divides the sum of two numbers है, अगर हमारे पास कोई number की नहीं भी, दो numbers के sum को divide करता है, it must exactly divide the two numbers separately, तो यह कोई जरूर नहीं कि वो उन दोनों को भी अलग-अलग separately divide करेगा, जैसे हमारे पास कोई भी example लेकी चल पड़ते हैं, तो हम जिसे 12 और 3 है, और 5 से divisible देखते हैं, तो हम देखते हैं, तो हम देखते हैं 12 प्लस 3 करेंगे, क्या आजेगा 15, 15 divide करता है 5 से, बट क्या हमारे पास 5 इनको divide करता है, सेपरेटली नहीं करता, तो हम क्या बोल सकते हैं, यह फॉल्स है, next time, here are two different factors, चीज़े, for 60, write the missing numbers, आपको दो 60 के आपके पास है, factor दे रखे हैं और उसको feel करना है, कैसी, देखो 60 के factor देखते हैं, 60 के factor बना रखे, 60 के factor क्या क्या आएंगे, 60 को हमने break कर दिया 6 और 10 में, क्योंकि 6 multiply 10 क्या आता है, आपके पास है, 60 आ जाता है, फिर हमने 6 को break कर दिया, 2 multiply 3 में, यहां पे आपको क्या दे रखा है, कुछ भी नहीं दे रखा है आपको blank दे रखा है तो किस-किस की multiply 6 आती है 2 और 3 की तो हमने यहाँ पर क्या feel करेंगे 3 इसी तरह यहाँ पर 10 है 10 किस-किस की multiplication है 5 5 की किस से multiply करेंगे 10 आएगा 2 से तो हम यहाँ पर क्या feel करेंगे 2 नेक्स्ट है 60 60 को हमने ब्रेक कर दिया 30 और 2 में 30 और 2 की multiply करेंगे 16 फिर हमने 30 को ब्रेक करेंगे 10 & 3 के अंदर 10 यह आपको fill in the blanks करना है तो हमार पास 30 को ब्रेक कर दिया 10 10 की किस से multiply करेंगे 30 आजे इत मिन्स 3 बरेंगे 10 3 जा 30 अब 10 हमार पास किस किस का फेक्टर है 5 और 2 का ते यहां क्या आजेगा 5 & 2 next which factors are not include in the prime factorization of a composite number which factors कौनसे factors are not include include नहीं है in the prime factorization of a composite number एक composite number के prime factorization में कौनसे number include नहीं है अब वो नमबर मार पास क्या है Only one ऐसा number है One is the factor One एक ऐसा factor है Which is not included in the prime factorization of a composite number किसी भी composite number के जब हम prime factor बनाते हैं तो कभी भी उसका factor बने नहीं आएगा हमारे पास Next time, write the greatest four-digit number से आपके पास क्या दिर्खा है? Greatest four-digit number and express it in the terms of it से prime factors और उसको हमें prime factors में express करके दिखाना हैं अब देखेंगे पहले greatest four-digit number क्या होता है? Greatest बोल रखा है तो four times nine लिखेंगे हमारे पास यह digit आगया अब हम इसको three पे बना के express करके दिखाएंगे 999 इसको हमने break कर लिया 3 और 333 से क्योंकि इनकी multiply करें? क्या हैगा? 3 3 जा, 9 3 3 जा, 9 यह आजएगी आपके पास तो हमने break कर लिया 3 and 3333 के अंदर अब इस three को हमने किस-किस में break कर सकते हैं? 3 और 1 में break कर सकते हैं इसको हमने break कर दिया फिर से 3 और 1 1 1 में अब इनकी अगर हम multiply करते हैं तो आप इस यह आ जाता है फिर हमने 1111 को आपके दिया 101 and 11 के अंदर तो इसके आप से क्या पूछ रखा है? प्राइम फैक्टर प्राइम फैक्टर ओफ ए 99999 आर अब इसके प्राइम फैक्टर देखते हैं क्या क्या है? इसके प्राइम फैक्टर इससे आगे की कुश्चन नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू